डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हमें हाइड्रोकार्बन के नामकरण के लिए जो आईयूपीएसी पद्धति हमने पिछले वीडियो में पढ़ी थी, उसमें आज एल्केन के नामकरण के बारे में अपन समझेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, हमने हाइड्रोकार्बन का जो वर्गीकरण पढ़ा था, ये वाला, इसमें इसके दो प्रकार थे, अचक्रीय या एलिफेटिक यौगिक जो, दूसरा था इसमें संवरंत यानी कि चक्रीय। और ये जो अचक्रीय थे इनको दो भागों में बांटा था, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त जो हाइड्रोकार्बन है इन्हें एल्केन कहते हैं और असंतृप्त वाले हैं इनको एल्कीन और एल्काइन कहा जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कार्बनिक यौगिकों के नामकरण की जो आईयूपीएसी पद्धति है उसके अनुसार एल्केन जो कार्बनिक यौगिक है उनका नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। तो देखिए, इसमें कुछ नियम हैं, वो नियम हमको समझने होंगे। और जैसा कि आप जानते हैं, इस पाठ में से एक क्वेश्चन एक नंबर का आएगा और एक क्वेश्चन तीन नंबर का पूछा जाना है। चार नंबर का पाठ है ये। तो बोर्ड परीक्षा में कई बार छोटा क्वेश्चन भी एक नंबर का नामकरण का पूछा गया है और कई बार तीन नंबर का बड़ा क्वेश्चन भी नामकरण का ही पूछा गया है। तो हमें कहने का मतलब यह है कि एल्केन या एल्किन या फिर एल्काइन का जो आईयूपीएसी नामकरण है उसके अनुसार उसके नियमों को समझना होगा। और अगर हम नियम समझेंगे तो चाहे बोर्ड परीक्षा में कोई भी नाम आ जाए, हम उसका नाम आसानी से लिख सकते हैं। दूसरी बात, कई बार ये क्वेश्चन उल्टा पूछ लिया जाता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये कोई कार्बनिक यौगिक का सूत्र लिखा हुआ है और इसका नाम पूछ लिया जाता है कि इसका नाम क्या है, तो इसका नाम मेथेन है। या उल्टा भी पूछ लेते हैं कि मेथेन जो है उस मेथेन का सूत्र लिखिए, ठीक है। तो दोनों तरफ से आ सकता है, सूत्र से नाम पूछा जा सकता है या फिर जो नाम है उस नाम से सूत्र पूछा जा सकता है। तो हमें इनको इसी प्रकार से तैयार करना है जिस प्रकार से बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं। अब देखिएगा, शुरुआत में इसमें दे रखा है कि इस श्रेणी के यौगिकों का सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है। ये सूत्र जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको थोड़ा ध्यान में रखना है।
देखिएगा यहाँ पर सी एन, एन का मतलब तो है कार्बन की संख्या, नंबर ऑफ कार्बन, और H two N plus two, यहाँ पर एन का मतलब भी नंबर है, संख्या है। जो अपन ने एन यहाँ पर रखा है वो ही एन अपन यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं कार्बन की नंबर वन एक कर दूं, यहाँ पर एक कार्बन है तो यहाँ पर भी नंबर एक आएगा, और यहाँ दो गुणा एक है, ये गुणा में है इसके, ठीक है। ये टू एन लिखा ना, ये एन का मतलब यहाँ संख्या है और वो गुणा में है। तो अगर मैंने यहाँ पर एक कर दिया और यहाँ पर भी एक लिखा जाएगा तो दो गुणा एक तो दो हो जाएगा, और दो प्लस दो चार हो जाएगा। कहने का मतलब एक कार्बन के साथ में चार हाइड्रोजन जुड़ेंगे अगर वो एल्केन में है। और जैसा कि आप जानते हैं एल्केन के अंदर कार्बन कार्बन के बीच में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। कार्बन कार्बन के बीच में हमेशा सिंगल बॉन्ड होगा। एल्केन में आज जो पढ़ रहे हैं वीडियो, ये सारे सिंगल बॉन्ड वाले ही हैं। तो देखिए अपन देखते हैं यहाँ पर, ये आप टेबल देखिएगा, आपकी किताब में दे रखी है कि यहाँ पर कार्बन तो एक है और हाइड्रोजन चार है। ये चार कैसे हुए, फार्मूला क्या था अपना, C N H two N plus two. तो मैंने यहाँ एन की जगह एक कर दिया, कार्बन एक, और हाइड्रोजन के नीचे यहाँ टू गुणा एक, ये एन की जगह यहाँ मैंने एक लिख दिया और प्लस टू, ठीक है। तो हमने गणित में बोर्ड मास का फार्मूला पढ़ा है कि पहले जो है यहाँ पर गुणा पहले होगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आप कहोगे सर एक और दो तीन को हम जोड़ दें, यहाँ पर दो और एक तीन जो है ये छह हो जाए, तीन हो जाएंगे और तीन दूनी छह आएगा, ऐसा नहीं होगा। पहले अपन क्या करेंगे, इस दो को एक से गुणा करेंगे, उसके बाद हम दो जोड़ेंगे। तो कार्बन तो एक है और ये एच को नीचे दो लिखा, दो एकम दो प्लस दो, यहाँ फिर दो लिख दिया अपन ने, इस दो को एक गुणा गुणा किया तो दो आ गया और इसको यहाँ लिख दिया तो दो और दो चार हो गए। तो क्या हो गया, सी कार्बन तो एक है और एच फोर, ये बन गया मेथेन। और जैसा कि आप जानते हैं इसके पीछे एक टेबल दे रखी है, अगर कार्बन एक होता है तो उसका नाम है मेथ, कार्बन दो है तो उसका नाम है एथ। तो इस प्रकार से आपको एक टेबल भी याद करनी है जो कि पीछे ये रहा, देखिएगा। इसे अपन पूर्व लगन कहते हैं। कार्बन एक है तो मेथ, दो है तो एथ, तीन है तो प्रोप, चार है तो ब्यूट, पांच है तो पेंट, छह है तो हेक्स, कार्बन सात है तो हेप्ट, आठ है तो ऑक्ट, नौ है तो नॉन, दस है तो डेक। और अगर सिंगल बॉन्ड है, यहां देखिएगा एल्केन के लिए सिंगल बॉन्ड है ना, कार्बन कार्बन के बीच में एकल बंध, तो एन जुड़ेगा अनुलगन। और अगर डबल बॉन्ड होगा, ये रहा नीचे एल्कीन डबल बॉन्ड है, ये रहा डबल बॉन्ड, तो एन जुड़ेगा। और यदि ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन कहलाएगा, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन नाम के अंत में आइन जुड़ेगा। तो इस प्रकार से ये जो सारणी है देखिएगा, इसमें सारे एन वाले हैं क्योंकि ये एल्केन पढ़ रहे हैं अपन, सिंगल बॉन्ड वाले। यहाँ देखो कार्बन, सभी सिंगल बॉन्ड आपको दिखाई दे रहे हैं। तो एक कार्बन है, एक कार्बन के लिए मेथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो मेथ प्लस एन नाम पड़ गया मेथेन। इसी प्रकार से दूसरा देखिए अपन सी टू एच सिक्स, तो फार्मूला क्या था अपना, कार्बन दो, तो मैंने यहाँ टू कर दिया और एच टू इंटू टू, यहाँ एन की जगह अपन टू लिख दिया, तो दो दूनी कितने हो गए चार, ठीक है, और यहाँ प्लस टू है तो चार में दो जोड़ देंगे तो कितना होगा छह, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो गया, कार्बन तो दो, ये रहे कार्बन दो, और ये हाइड्रोजन छह, ये रहे हाइड्रोजन छह। तो इस प्रकार से देखिएगा दो कार्बन, ये दो कार्बन है। कार्बन की संयोजकता चार होती है, ये आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है, क्योंकि वरना आप गलती कर सकते हो। कार्बन की आपको संयोजकता बिल्कुल ध्यान रखनी है। तो यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में तो सिंगल बॉन्ड है क्योंकि एल्केन है, और यहाँ इस कार्बन से तीन जुड़ गए हाइड्रोजन, ये रहे तीन हाइड्रोजन, और इस कार्बन से तीन जुड़ गए तो हाइड्रोजन की संख्या छह हो गई और कार्बन की संख्या दो हो गई, सिंगल सिंगल बॉन्ड है। इस कार्बन की संयोजकता देखो चार है, एक दो तीन और चार, और इस कार्बन की संयोजकता भी चार है, देखो ये एक, ये दो, ये तीन और चार, ठीक है। ये संयोजकता तो कार्बन कार्बन के बीच में ये दोनों बार काउंट होगी, इस कार्बन के लिए भी इसको गिना जाएगा और इस कार्बन की संयोजकता के लिए भी इसको गिना जाएगा, दोनों के लिए इसको गिना जाएगा। तो यहाँ पर देखो दो कार्बन होते हैं तो क्या नाम होता है, एथ। दो कार्बन को क्या कहते हैं अपन, एथ, ठीक है। सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ देंगे आगे तो एथेन नाम हो गया। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिएगा कार्बन तीन है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने फार्मूला क्या था, C N H two N plus two, तो क्या लिखेंगे, एन की जगह यहाँ पर तीन, तीन कार्बन कर दिया मैंने यहाँ पर, एच टू इंटू थ्री, ठीक है, और प्लस टू, तो ये तीन दूनी छह, छह और दो कितने हो जाएंगे आठ, ये तो हो गए आठ हाइड्रोजन, और कार्बन कितने तीन, ये रहा तीन कार्बन और आठ हाइड्रोजन। तो कार्बन कार्बन को बीच में ऐसा लिखेंगे सीधा, देखिए तीन हाइड्रोजन इधर जुड़े, तीन इधर जुड़ गए छह, और दो ये रहे हाइड्रोजन, आठ हो गए। अब देखो तीन कार्बन को बोलते हैं प्रोप, तीन कार्बन को क्या कहते हैं प्रोप, और सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ देंगे तो प्रोप प्लस एन नाम पड़ गया प्रोपेन, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए जो अगला दे रखा है फार्मूला क्या था अपना, C N H two N plus two, ठीक है। एन की जगह अपने चार लिख दिया सी फोर, और यहाँ भी एन की जगह चार लिखेंगे, ठीक है, गुणा में चार दूनी आठ और प्लस दो कितने हो गए दस हो गए, तो ये रहा सी फोर एच दस, ठीक है। ये कार्बन अपन ने चार लिख दिए और यहाँ तीन हाइड्रोजन ये रहे, तीन हाइड्रोजन छह सात आठ नौ दस। कार्बन की संयोजकता भी सब जगह चार, इसकी भी चार है, इसकी संयोजकता भी चार है, इसकी संयोजकता भी चार है और इसकी संयोजकता भी चार है, ठीक है। इस प्रकार से ये हाइड्रोजन इसमें जुड़े होते हैं। तो चार कार्बन को बोलते हैं ब्यूट, चार कार्बन का नाम क्या है, ब्यूट है। सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ देंगे तो ब्यूट प्लस एन नाम पड़ गया ब्यूटेन। इस प्रकार से इस पाठ में जो अपना पहला पॉइंट जो दे रखा है वो ये था, इसमें कि जो इसका सूत्र है, इस सूत्र के अनुसार इनका नामकरण होता है, ठीक है।
और ये जो सिंगल बॉन्ड वाले होते हैं हाइड्रोकार्बन या कार्बनिक यौगिक, इन्हें संतृप्त यौगिक कहते हैं। सिंगल बॉन्ड होने के कारण इनको संतृप्त कहा जाता है और जिसमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड होगा उन्हें असंतृप्त कहा जाएगा। दूसरा इसमें जो खास बात है, इसका एक अन्य नाम भी है, इसको पैराफिन्स भी कहते हैं। यानी कि जो संतृप्त यौगिक है, एल्केन वाले जो यौगिक हैं, इनको अपने पैराफिन्स के नाम से भी जानते हैं। तो दोनों नाम याद रखिएगा, पैराफिन्स और संतृप्त यौगिक। अब देखिए अपन आते हैं आगे कुछ थोड़े से इसमें और डीपली जो नाम आते हैं, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनके नामकरण के जो नियम है वो नियम क्या है। पहला जो नियम है या पहला पॉइंट मान लीजिए, सर्वाधिक लंबी श्रृंखला का चयन किया जाता है। देखो हाइड्रोकार्बन की कोई श्रृंखला है और वो शाखित है, दो भागों में बटी हुई है, तीन भागों में बटी हुई है, तो सबसे लंबी जो श्रृंखला है उसका चयन करेंगे। अब आप कहोगे कैसे सर, तो इसके लिए आपको मैं एग्जाम्पल भी ले चलता हूं। ये एग्जाम्पल देखिएगा आप, इससे समझ में आएगा कि सबसे लंबी श्रृंखला। देखिए यहाँ पर हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला है, ये रहा, ठीक है ना, एक लंबी श्रृंखला है। तो इसमें अधिकतम कार्बन, जैसे अपन मैं यहां से काउंटिंग करूं, एक नंबर इसको दे दूं, दो इसको, तीन, चार और पांच, पांच ही हुए। और फिर मैं ऐसे कर लूं, एक नंबर, दो नंबर, तीन, चार, पांच और छह, ठीक है। तो यहां पर इस प्रकार से इसमें छह हो गए। परंतु यहां पर देखिएगा जो सबसे लंबी श्रृंखला है वो अपन लेते हैं, तो उसमें हमें एक चीज और ध्यान में रखनी होती है कि जो प्रतिस्थापित समूह, जैसे मान लीजिए यहाँ कार्बन नंबर एक है, ये दो है, ये तीन है, ठीक है, और यहाँ इस तीन के ऊपर ये एक प्रतिस्थापित समूह जुड़ा है, ये इसकी गिनती में शामिल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? एक खास बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि जब कभी भी अपन गिनती करते हैं तो हमें वापस पीछे नहीं मुड़ना है, ठीक है, पीछे नहीं मुड़ना है, आपको ये याद रखना है, ध्यान रखिएगा। जैसे आप कहोगे सर कार्बन नंबर एक, मैं इधर से गिनती कर रहा हूं, दो, तीन, चार, पांच, फिर आप कहोगे सर मैं यहां से कर दूं छह, सात, आठ और नौ कार्बन हो गए, ये गलत है। मैंने क्या बताया आपको, जैसे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार और पांच चले गए, वापस अपन नहीं आएंगे, वापस अपन को नहीं आना है। चाहे आप एक बार इधर मुड़ गए उधर ही मुड़ना है। तो यहां तो देखो एक, दो, तीन, चार, पांच ही हुए, परंतु अगर सीधा चले एक, दो, तीन, चार, पांच, छह हो गए, और अगर इधर चले अपन एक, दो, तीन, चार, फिर पांच ही हुए, तो हमें सबसे लंबी श्रृंखला लेनी है जिसमें कार्बन की संख्या अधिकतम हो, जैसे यहाँ छह सबसे ज्यादा हो रही है, तो यह श्रृंखला सबसे लंबी होगी। अब आप कहोगे सर इसको इधर से क्यों किया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, इधर से तो कर सकते थे कार्बन नंबर एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, है ना। अब देखो आपको क्या करना है, प्रतिस्थापित दो समूह, एक तो ये जुड़ा है और एक ये जुड़ा है, यानी कि यहां हाइड्रोजन की जगह कोई यहां पर ये समूह जुड़ गया दो कार्बन वाला, और यहां एक हाइड्रोजन की जगह ये एक सी एस थ्री जुड़ गया, ठीक है, ये प्रतिस्थापित समूह जुड़ गए यहाँ पर। तो आप कहोगे सर गिनती इधर से क्यों की गई, इधर से क्यों नहीं हुई? तो इसके लिए देखो इनके जो नाम है, एक कार्बन इसको मेथिल कहते हैं, दो कार्बन वाले को एथिल कहेंगे, प्रतिस्थापित समूह को इसको मेथिल और इसको एथिल, ठीक है। तो इसमें एबीसीडी जो अल्फाबेट है, जिस प्रकार से आपके रोल नंबर, आपकी जो उपस्थिति होती है रजिस्टर में, आपके अध्यापक जी या मैडम जी जब आपकी हाजिरी लेते हैं, उपस्थिति लेते हैं, तो उस समय आपका जो नाम होता है, जैसे पहले अनिल का नाम पहले है, है ना, उसके बाद में फिर बबलू का नाम बाद में है, ठीक, उसके उसी प्रकार से अल्फाबेट, अंग्रेजी की जो अल्फाबेट है एबीसीडी है, उसी के नाम से, इसका नाम तो क्या मेथिल, कार्बन का ना, तो मेथ, मेथ से मेथिल पड़ गया, कार्बन दो है तो एथ से, एथ से एथिल नाम पड़ गया। तो एथिल पहले आता है, ए पहले आता है और एम बाद में आता है। तो किधर है पहले, ये एथिल इधर है, तो इधर एक दो तीन नंबर पर है। अगर इधर से करेंगे तो एक दो तीन चार नंबर पे होगा, ठीक है। तो हमें जो सबसे नजदीक है, पास में किधर है, ये सबसे इधर से पास में है, ये एथिल जो प्रतिस्थापित समूह है ए नाम वाला, ये इधर से जल्दी आएगा, ठीक है ना। तो हमें इधर से काउंटिंग करनी है, जो सबसे नजदीक सबसे पहले आ जाए उधर से काउंटिंग करेंगे अपन, क्लियर। अब देखिए जो पहला पॉइंट है उसमें क्या समझाना चाहता है, ये कह रहा है सर्वाधिक लंबी श्रृंखला का चयन किया जाता है। पहली बात तो होगी, सबसे लंबी श्रृंखला अपन लेंगे। मुख्य श्रृंखला के बाहर रहे समूह को प्रतिस्थापित समूह कहते हैं। जो मुख्य श्रृंखला ना, जो चेन जो श्रृंखला चल रही है उसके बाहर अगर जो रह गए, ठीक है, चाहे वो कार्बनिक यौगिक हो या अकार्बनिक यौगिक हो, उन्हें प्रतिस्थापित समूह कहेंगे। कार्बनिक भी हो सकता है, अकार्बनिक भी हो सकता है। जैसे यहाँ पर तो कार्बनिक है, है ना, मेथिल एथिल, ये प्रतिस्थापित समूह है, ये मुख्य श्रृंखला है और ये मुख्य श्रृंखला के बाहर है, इधर और इधर, ठीक है, तो इन्हें प्रतिस्थापित समूह कहेंगे। ये कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों हो सकते हैं। आप कहोगे सर अकार्बनिक, देखो ये रहा क्लोरीन है, ब्रोमीन है, ये अकार्बनिक है, तो अकार्बनिक भी हो सकते हैं। अब आप पूछोगे सर इनका नाम हम कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए देखिएगा एक यहाँ ये प्रतिस्थापित समूह के नाम दे रखे हैं। अगर एक ये समूह जुड़ता है तो मेथिल, ये दो कार्बन वाले जुड़ते हैं हाइड्रोकार्बन तो एथिल, तीन जुड़ते हैं तो प्रोपिल, ठीक है ना। इसी प्रकार से ये तीन यहाँ पर एक दो तीन ऐसे जुड़े तो आइसोप्रोपिल, और ये चार कार्बन है हाइड्रोकार्बन तो ब्यूटिल। इनका नाम इस प्रकार से किया जाएगा। ये तो कार्बनिक यौगिक हो गए। इसी प्रकार से अकार्बनिक यौगिक, जैसे मान लीजिए क्लोरीन है तो क्लोरीन के लिए लिखेंगे क्लोरो, ब्रोमीन के लिए लिखेंगे ब्रोमो, आयोडीन के लिए आयोडो, फ्लोरीन के लिए फ्लोरो और NO2 के लिए नाइट्रो। तो इस प्रकार से इनका नाम लिखा जाता है। तो आपको ये थोड़ा ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए अपन बात कर रहे थे पहले पॉइंट की, तो मेरे ख्याल से शायद आपके पहला पॉइंट क्लियर हो गया होगा। सबसे लंबी श्रृंखला लेनी है और उसके बाद में प्रतिस्थापित समूह जो है उसको बाहर रखना है। दूसरा पॉइंट, यदि दो या दो से अधिक समान लंबाई की सर्वाधिक लंबी श्रृंखलाएं हो, यदि दो श्रृंखलाएं एक समान लंबाई की हैं, समान लंबाई की दो श्रृंखलाएं हैं, तो अधिक प्रतिस्थापी युक्त समूह श्रृंखला का चयन करेंगे। जिसमें अधिक प्रतिस्थापी होंगे ना वो लेंगे अपन, समझिएगा बात को। यानी कि दो हो सकते हैं या दो से अधिक समान लंबाई की लंबी श्रृंखलाएं हैं, समान लंबाई की सबसे लंबी श्रृंखला है, तो जिधर अधिक प्रतिस्थापी समूह होंगे, प्रतिस्थापी एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, वो वहां से अपन इसका सिलेक्शन करेंगे। इसको एग्जाम्पल से समझेंगे। देखो जितने भी एग्जाम्पल अपन यहाँ समझ रहे हैं वो आपको एग्जाम्पल से समझ में आएगा। इसका एग्जाम्पल जो है वो ये है, ये एग्जाम्पल देखिएगा। अगर मैं मान लीजिए यहां से गिनती करता हूं, किताब में तो देखो इधर से कर रखी है, इधर से क्यों कर रखी है उसको समझ लेते हैं पहले। इधर कार्बन नंबर एक, ये कार्बन नंबर दो, ये तीन, ये चार, ये पांच, ठीक है ना। अपन को पीछे नहीं आना, एक दो तीन चार और पांच, ठीक। ये ऐसे भी कर सकते हैं अपन कि एक दो तीन चार और पांच, इसको पांच, इसको भी दे सकते हैं अपन। अगर इसको देंगे एक दो तीन तो छोटी श्रृंखला हुई, ठीक है। इसको देंगे एक दो तीन तो छोटी श्रृंखला हुई, हमें तो लंबी श्रृंखला लेनी है, सबसे लंबी चेन जो है उसको लेना है, ठीक है। अब आप कहोगे सर इधर से तो कर सकते थे एक दो तीन चार पांच, या फिर इधर से कर सकते थे एक दो तीन चार पांच। अभी क्या बताया है, जितने ज्यादा प्रतिस्थापित समूह होंगे, ठीक है, श्रृंखला तो यही बननी है इधर से, या फिर ये बननी है, या फिर इधर से ये बननी है, या फिर इधर से ये बननी है, ठीक है। लेकिन अपन ने इसको इधर से ही क्यों चुना, क्योंकि इधर दो प्रतिस्थापित समूह है। देखो इस कार्बन नंबर दो के ऊपर एक ऊपर मेथिल है और एक नीचे मेथिल है, ठीक है। अगर इधर से करते अपन एक दो तीन चार और पांच, तो कार्बन नंबर दो के ऊपर केवल एक मेथिल जुड़ा है, कार्बन नंबर दो पे केवल एक मेथिल जुड़ा है, परंतु कार्बन नंबर इधर से काउंटिंग करते हैं एक और दो, तो कार्बन नंबर दो पे दो प्रतिस्थापित जुड़े हैं, दो मेथिल जुड़े हैं, ठीक है। अगर इधर से करते हैं एक दो तो यहाँ पर एक प्रतिस्थापी हुआ, और इधर से कर रहे हैं तो यहाँ पर दो प्रतिस्थापी हो गए, दो मेथिल हो गए, एक ऊपर एक नीचे, तो अपन इधर से काउंटिंग करेंगे, गिनती इधर से करेंगे, ठीक है। तो दूसरे पॉइंट में बताया जा रहा है, दोबारा देखिए क्या लिखा है, यदि दो या दो से अधिक लंबी श्रृंखलाओं की सबसे लंबी जो श्रृंखलाएं हैं उनमें अधिक प्रतिस्थापित समूह किधर है, उसका उधर से अपन काउंटिंग करेंगे, उधर से इसकी गिनती करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका नाम क्या हो जाएगा, <clears throat> यहाँ वन टू थ्री फोर फाइव, तो देखो कार्बन नंबर दो जो है उस कार्बन नंबर दो के ऊपर एक मेथिल यहां जुड़ा है, एक मेथिल यहां जुड़ा है, ठीक है। दो बार मेथिल जुड़ा तो क्या लिखेंगे अपन, टू मेथिल, और उसके बाद में फिर लिख देंगे अपन टू मेथिल, क्योंकि कार्बन नंबर दो पे एक बार तो ऊपर मेथिल जुड़ा है और कार्बन नंबर दो पे एक बार नीचे जुड़ा है, तो अपन दो बार नहीं लिखने की बजाय क्या लिखेंगे, टू मेथिल। फिर कार्बन नंबर दो पे देखो दूसरा एक तो पहले ऊपर वाले की बात कर रहा है, ये पहला दो है ना, ये ऊपर वाले की बात हो रही है, तो टू मेथिल हो गया। ठीक उसी प्रकार से नीचे वाले की बात करेंगे अपन, कार्बन नंबर दो पे नीचे जुड़ा है प्रतिस्थापित समूह मेथिल, तो दूसरे वाले की बात होगी टू मेथिल। फिर कार्बन नंबर तीन और चार, चार के ऊपर देखिएगा ये जुड़ा हुआ मेथिल, ठीक है, तो यहाँ पर चार पे भी मेथिल जुड़ा है, तो कहने का मतलब दो पे, दो पे और चार पे तीन जगह मेथिल समूह जुड़ा है, तो तीन को बोलते हैं ट्राई, तीन को क्या बोलते हैं, ट्राई। और कार्बन कितने हैं, पांच, एक दो तीन चार पांच, पांच को बोलते हैं पेंट, और पेंट प्लस सिंगल बॉन्ड है एन, तो नाम पड़ गया पेंटिन। पूरा नाम हो जाएगा two two four tri methyl pentene. इस प्रकार से इसका नामकरण होता है। देखिएगा दूसरा पॉइंट क्लियर हुआ। तीसरा पॉइंट में क्या लिखा है, नाम लिखते समय प्रतिस्थापियों का नाम सबसे पहले लिखा जाता है। देखो प्रतिस्थापित समूह का नाम सबसे पहले लिखा जाएगा, ए उनके पूर्व लगन का प्रयोग करते हुए अंग्रेजी वर्णमाला में। मैंने अभी नाम बताया ना आपको कि किसी का नाम मान लीजिए प्रमोद है और किसी बच्चे का नाम सुनील है, तो पी पहले आता है, तो जो प्रतिस्थापित समूह जिस अल्फाबेट के हिसाब से अगर पी पहले आता है तो पी का नाम पहले लिखा जाएगा और एस का नाम बाद में लिखा जाएगा। तो क्या लिखा है इसमें, इसके लिए अपन एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको लिए चलता हूं, ये एग्जाम्पल देखिए, आप इसको देखिएगा। अगर मैं इधर से गिनती करूं एक दो तीन और चार, हमें सिर्फ कार्बनिक यौगिकों की ही गिनती करनी है, ठीक है। तो देखिएगा तो भी कार्बन की श्रृंखला चार ही है, इधर से करते हैं एक दो तीन चार तो भी चार ही है। फिर आप कहोगे सर इधर से एक दो तीन चार ये क्यों नहीं की, ये कार्बनिक यौगिक थोड़ी ना है, हमें हाइड्रोकार्बन लेना है भाई, कार्बनिक यौगिक लेना है, ठीक है। तो यहां से एक दो तीन चार ये तो होगी नहीं, ठीक, ये भी कार्बनिक यौगिक नहीं है, ये दोनों प्रतिस्थापित समूह है और अकार्बनिक यौगिक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, अब आप कहोगे सर ये गिनती इधर से क्यों हुई, इधर से क्यों नहीं की अपन ने? अभी मैंने बताया ब्रोमीन बी पहले आता है, क्लोरीन सी बाद में आता है बीसीडी में, जो पहले आएगा उधर से ही अपन गिनती करेंगे, ठीक है। ब्रोमीन इधर एक नंबर और ये दो नंबर पे जुड़ा है, अगर इधर से करते हैं तो एक दो तीन नंबर पे ब्रोमीन है, ब्रोमीन तीन पे हो गया ना, ठीक है। तो ब्रोमीन तो पहले आना चाहिए, तो पहले आएगा तो इसलिए पर इधर से काउंटिंग करेंगे एक दो, ठीक है। बी पहले आता है, सी बाद में आता है, ब्रोमीन और क्लोरीन, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग इसका नाम कर जाता है। तो नाम क्या हो जाएगा इसका, कार्बन नंबर दो पे क्या जुड़ा है प्रतिस्थापित समूह, ब्रोमीन, ब्रोमीन को बोलते हैं ब्रोमो, तो टू ब्रोमो, दो पे जुड़ा है ना। फिर तीन पे क्या जुड़ा है, तीन पे देखो क्लोरीन जुड़ा है, तो three chloro, two bromo three chloro, कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन को बोलते हैं ब्यूट, ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ देंगे आगे, तो ब्यूटेन। पूरा नाम क्या हो जाएगा, टू ब्रोमो, यानी कि टू पे तो है ब्रोमीन, थ्री पे है क्लोरीन, थ्री पे क्लोरीन क्लोरो, और चार कार्बन है तो ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है N, two bromo three chloro butane, ये इसका पूरा नाम हो गया। अब देखिए बोर्ड परीक्षा में आपके ये उल्टा भी आ सकता है, आपको ये नाम दे दिया जाएगा और ये सूत्र पूछ सकते हैं, तो आप इसको दोनों प्रकार से याद कीजिएगा।
ठीक है, चलिए हमने इस प्रकार ये तीसरा पॉइंट भी क्लियर किया। अब, अब बारी आती है चौथे पॉइंट की। चौथे पॉइंट में लिखा है यदि एक से अधिक समान प्रतिस्थापी समूह हो तो उनकी संख्या दर्शाने के लिए नीचे दी गई सारणी का प्रयोग करते हैं। अब आप कहोगे कैसे सर, अभी देखो नाम आया था अगर एक ही है तो मोनो, एक के लिए मोनो, दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, प्रतिस्थापित समूह की संख्या के आधार पर। देखते हैं कैसे, ये देखिएगा आपको इधर ये रहा, इससे समझते हैं अपन। कार्बन नंबर एक, दो, तीन, चाहे इधर से गिनती कर दो आप, एक दो तीन, चाहे इधर से कर लो एक दो तीन, चाहे इधर से कर लो एक दो तीन, अधिकतम कार्बन की श्रृंखला तीन ही होगी। अब आप कहोगे सर गिनती किधर से करें, इसमें चाहे कैसे कर लो, देखो सारी जगह इसमें चारों तरफ ये मेथिल मेथिल समूह ही है, ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये देखो इसमें बताया जा रहा है कि अगर जैसे मान लीजिए इसको नंबर एक दे दिया, इसको दो, इसको तीन, तो नंबर दो के ऊपर एक तो ऊपर जुड़ा है मेथिल समूह प्रतिस्थापी और नंबर दो पे एक नीचे जुड़ा है मेथिल समूह प्रतिस्थापी। तो यहाँ पर ये दो बार आ रहा है, एक बार ऊपर एक बार नीचे, तो अपन क्या लिखेंगे, इसको दो बार लिखेंगे, दो पर एक बार तो ऊपर आ गया और दो पर एक बार ये नीचे आ गया, तो टू टू डाई मेथिल, डाई कर लो दो बार हुआ है, क्या में आया है मेथिल प्रतिस्थापी आया है दो बार, और तीन कार्बन की श्रृंखला बोलते हैं प्रोप, सिंगल बॉन्ड है तो एन, प्रोपेन, तीन कार्बन की श्रृंखला है तो प्रोपेन, ठीक है। एक ऊपर टू, कार्बन नंबर दो पे है ना ऊपर प्रतिस्थापी, और कार्बन नंबर दो पे नीचे है तो टू और फिर नीचे टू, ठीक है, और दो बार है, दो बार को बोलते हैं डाई, तो डाई क्या है दो बार, मेथिल समूह है तो मेथिल, तो टू टू डाई मेथिल प्रोपेन। इस प्रकार से इसके लिए सारणी जो दी गई है वो ये रही, देखो एक के लिए मोनो, दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, ठीक। ये सारणी भी आपको तीन या चार तक याद रखनी है और ये प्रतिस्थापियों के नाम आपको याद करने हैं, तभी आप इसको लिख पाओगे। अब चलते हैं अपन पांचवें पॉइंट की ओर। पांचवें पॉइंट में लिखा है प्रतिस्थापियों का अंकन, यानी कि प्रतिस्थापी जो हैं उनकी अपन गिनती किधर से करेंगे। तो देखो क्या लिखा है, प्रतिस्थापियों का को कम अंक दिए जाते हैं। कम अंक का मतलब जिधर से वो अपन काउंटिंग करेंगे प्रतिस्थापी वाली चेन उधर से शुरू करेंगे। यदि दो प्रतिस्थापियों को समान अंक मिल रहे हो तो अंग्रेजी वर्णमाला का सिलेक्शन करेंगे। वही बात अंग्रेजी की वर्णमाला कैसे होगी भाई, चलिए देखते हैं अपन। इसमें देखिएगा आपकी जो किताब में एग्जाम्पल है ना उससे समझ में आएगा आपकी। अब आप कहोगे सर इसमें दो प्रतिस्थापी हैं, अगर मान लीजिए ये यहाँ पर प्रतिस्थापी नहीं है, मैंने इसको हटा दिया, तो काउंटिंग किधर से होगी, इधर से होगी, क्योंकि इधर जल्दी आ रहा नहीं है, एक दो, दो पे प्रतिस्थापी आ रहा है, इधर से करेंगे तो कितने पे आएगा, एक दो तीन पे आ रहा है, ठीक है। यानी कि ये जहां से शुरुआत करते हैं उसके नजदीक होना चाहिए। अगर यहां पर मैंने ये इस प्रतिस्थापी को हटा दिया, ये एक ही यही है, तो अब इधर से काउंटिंग करेंगे। परंतु यहां पर देखो चाहे इधर से काउंटिंग कर लो चाहे इधर से कर लो, दोनों तरफ से इधर से भी दो नंबर पे प्रतिस्थापी आ रहा है और इधर से भी दो नंबर पे प्रतिस्थापी आ रहा है, परंतु प्रतिस्थापियों में अंतर है। ये आयोडीन है और ये NO2 है।
तो वही बात आयोडीन में अपने एबीसीडी पढ़ते हैं तो आई पहले आता है और नाइट्रोजन एन बाद में आता है, ठीक है ना। तो गिनती किधर से करेंगे, जो पहले आएगा उधर से। कार्बन नंबर एक इधर से लेंगे, कार्बन नंबर दो क्योंकि आयोडीन पहले आता है, प्रतिस्थापित समूह इधर से काउंटिंग करेंगे इधर। और अब आप कहोगे सर इधर से इधर क्यों नहीं की, अरे ये कार्बनिक यौगिक थोड़ी ना है, हमें तो कार्बनिक यौगिक लेना है, यहाँ हाइड्रोकार्बन लेनी है श्रृंखला, वापस अपन आ नहीं सकते पीछे, ठीक है। तो क्या नाम हो जाएगा इसका, दो नंबर पे आयोडीन जुड़ा है तो टू आयोडो, आयोडीन का आयोडो हो जाएगा। कार्बन नंबर तीन पे क्या जुड़ा है, NO2, तो थ्री नाइट्रो, ठीक है। कार्बन कितने इसमें, चार कार्बन, तो चार कार्बन को बोलते हैं ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो एन butane, two iodo three nitro butane, ये इस प्रकार से इसका नाम पड़ गया। और अंत में छठा पॉइंट ये है, नाम लिखते समय अंकों के मध्य कोमा, देखो कोमा लगाते हैं ना अंकों के मध्य, जैसे टू टू दो बार आ रहा है ना, देखिए कहाँ कैसे आ रहा है, अभी अपन ने एग्जांपल देखा था, ये रहा ना टू टू फोर, तो इनके बीच में कोमा लगा रखे अपन ने, तो अंकों के बीच में तो क्या आएगी, कोमा आएगी। फिर तथा अंक व नाम के मध्य हाइफन, यानी कि ये इस प्रकार से डैश का निशान आएगा, हाइफन का सिंबल आएगा अंक और नाम के मध्य। कहाँ है देखिएगा, ये रहा, ये तो अंक रहा और ये आगे नाम है इसका, तो ये आ गया ना डैश का निशान हाइफन का, ये रहा अंक के आगे, ये रहा आगे और पीछे दोनों तरफ आएगा इधर, ठीक है ना, ये रहा देखो ये निशान, ये निशान लगाने आपको जरूरी है, ठीक है, कोमा लगानी जरूरी है और ये आपको ये हाइफन का निशान लगाना जरूरी है, तभी आपका नाम सही माना जाएगा। देखो सब में लगे हुए हैं, तो इस प्रकार से आप प्रैक्टिस कीजिए। आपकी किताब में बहुत सारे नाम दे रखे हैं एल्किन वाले वीडियो में जो अपन ने आज पढ़ा है इसको। तो आप इस वीडियो में आपने एल्केन के जो नामकरण की पद्धति है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। अगले वीडियो में हम इसी प्रकार से एल्किन लेंगे और फिर उसके बाद में एल्काइन का पढ़ेंगे, जो कि बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।